हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। आज 10 जून है और 10 जून के करंट अफेयर की ओर चलेंगे। आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, आप हमारे साथ नियमित बने रहें। इससे पहले कुछ मोटिवेशनल क्वोट की ओर चलते हैं। ज्ञान धन से उत्तम है, क्योंकि धन की तुमको रक्षा करनी पड़ती है, परंतु ज्ञान तुम्हारी रक्षा करता है। इससे हमको जानने को मिलता है कि हमें ज्ञान बढ़ाना चाहिए, धन तो ज्ञान बढ़ाने से वैसे ही आ जाएगा। इसी के साथ अब चलते हैं कल का करंट अफेयर रिवाइंड कर लेते हैं। कल का हमारा पहला क्वेश्चन था, हाल ही में U N A D P, U N D P द्वारा संयुक्त राष्ट्र सद्भावना राजदूत बनाया गया है। तेरह साल की लड़की है एम निर्था जी, एम निर्था जी। इनके जो है पिताजी जो है नाई का काम करते हैं, लेकिन इन्होंने लॉकडाउन में जो है भोजन खिलाया था गरीबों को। विश्व महासागर दिवस, विश्व महासागर दिवस कब मनाया गया? और इसे मनाया गया आठ जून को, आठ जून को इसे मनाया गया। चिरंजीवी सरजा जी, इनका निधन हो गया है और ये कन्नड़ अभिनेता थे, कन्नड़ अभिनेता। किस रेलवे स्टेशन को पर्यावरण के अनुकूल उपयोग लागू करने के लिए गोल्डन रेटिंग दी गई? और यह रेटिंग दी गई Trichy railway station, Trichy railway station. The dry fasting miracle from deprive to thrive नाम की एक पुस्तक थी और यह लिखी है ल्यूक कॉनिटो, ल्यूक कॉनिटो। आपने यदि कल का करंट अफेयर नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, आपको आई बटन पर मिल जाएगा। भारतीय महिलाओं की मातृ मृत्यु दर को प्रभावित करने वाले कारकों की जांच के लिए टास्क फोर्स गठित की गई। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? इसकी अध्यक्षता की है जया जेटली जी ने, जया जेटली जी ने। गूगल क्लाउड इंडिया के वरिष्ठ निर्देशक किसे बनाया गया? और यह बनाया गया अनुल, अनिल बल्लूरी जी को। कल का हमारा प्रश्न था विश्व महासागर दिवस की थीम क्या है, और इसकी थीम थी innovation for a sustainable ocean, innovation for a sustainable ocean. और इसका जवाब दिया हमें तिवारी जी ने। इन्हें बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं, हमारे साथ नियमित बने रहें। अब चलते हैं आज के प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न, मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसाय उत्थान योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई? और यह शुरू की गई है मध्य प्रदेश द्वारा। मध्य प्रदेश द्वारा इसे शुरू किया गया है और इस योजना के अंतर्गत जो है ये शहरी पथ विक्रेता पोर्टल को भी लॉन्च किया गया है। इसके अंतर्गत जो है जो भी असंगठित कामगार हैं जो कि सड़क पर, पथ पर, गुमटियों में ठेला लगाते हैं, उनको इन, इस पर पंजीयन करना है और उन्हें, उन्हें इन योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। शहरी पथ व्यवसायियों को जो है दस हज़ार रुपये का गारंटी, दस हज़ार रुपये का जो है ऋण देगी।
यह योजना तो जो है आपकी आत्मनिर्भर निधि योजना लेके आई थी प्रधानमंत्री मोदी जी ने। उसी योजना से जो है, उसी योजना में जो है दस हज़ार रुपये का ऋण देने की बात कही गई थी। और इस योजना में जो है आपका ब्याज जो होगा सात परसेंट सात परसेंट अनुदान जो है यह केंद्र सरकार अर्थात पीएम पीएम द्वारा दी जाएगी। और बचा जो पाँच परसेंट अनुदान है यह अब जो है राज्य सरकार देगी इस योजना के अंतर्गत। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अब आपको बता देते हैं कि जो मध्य प्रदेश है वो गेहूं खरीदी के मामले में अव्वल पर आ गया है और वर्तमान में जो है भारत, पूरे भारत में जो गेहूं खरीदा गया है उसका तैंतीस प्रतिशत, उसका तैंतीस प्रतिशत जो है अर्थात तिहाई हिस्सा एमपी के द्वारा खरीदा गया है। और भारत एमपी की बात करें तो एमपी में कुछ और योजनाएं चलाई गई, उनके बारे में देख लेते हैं। श्रम सिद्धि अभियान, श्रम सिद्धि अभियान चलाया गया जिसके अंतर्गत ग्रामीणों को जो है रोजगार देने के लिए बात कही गई है। दीदी वाहन सेवा, यह जो है गर्भवती महिलाओं के लिए एक वाहन सेवा शुरू की गई जो कि झाबुआ में शुरू, झाबुआ से शुरू की गई है। चरण पादुका अभियान, जैसा कि आप जानते हैं कि जो प्रवासी मजदूर थे वो एक राज्य से दूसरे देश जा रहे थे, उनको जो है पादुका अर्थात जूते चप्पल बांटे गए थे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। स्विट्जरलैंड में भारत की अगली राजदूत किसे बनाया गया? और यह बनाया गया है मोनिका मोहता जी को। मोनिका मोहता जी को राजदूत बनाया गया है। यह मोनिका मोहता जी जो हैं वर्तमान में स्वीडन, स्वीडन की, स्वीडन में भारत की राजदूत हैं। और यह इन्हें जो है सिबी जॉर्ज, सिबी जॉर्ज जी को जो है कुवैत का राजदूत बना दिया गया था। और यह पहले जो स्विट्जरलैंड के राज, राजदूत थे तो यह पद खाली हो गया था, तो अब इनकी जगह मोनिका मेहता जी आ गई हैं। और कुछ, और कुछ लोगों को हाल ही में ही राजदूत बनाया गया था, उनके बारे में देख लेते हैं। राहुल श्रीवास्तव जी को, इनको जो है रोमानिया, रोमानिया के राजदूत बनाया गया था, जो कि विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव थे पूर्व में। और रोमानिया को जो है एक ऐसा देश है जिसको अन्न का देश भी कहा जाता है। यहाँ मात्र दस प्रतिशत, मात्र दस प्रतिशत लोग ही जो है उद्योग पर निर्भर हैं, बाकी सभी गेहूँ कृषि पर निर्भर हैं और अधिकतर गेहूं का उत्पादन किया जाता है। रवीश कुमार, रवीश कुमार जी को जो है फिनलैंड, फिनलैंड का जो है राजदूत हाल ही में बनाया गया था, जो कि बानी, बानी राव जी की जगह पर बनाया गया है। गायत्री कुमार, गायत्री कुमार जी को जो है हाल ही में ब्रिटेन का उच्चायुक्त, अब उच्चायुक्त से बात बता दूं आपको, उच्चायुक्त, उच्चायुक्त और राजदूत में अंतर होता है। जो भी कॉमनवेल्थ कंट्री होती हैं वो जो है उसमें उच्चायुक्त नियुक्त किए जाते हैं, बाकी जो बची कंट्रियां होती हैं वहाँ भारत के राजदूत नियुक्त किए जाते हैं। तो ब्रिटेन की राज उच्चायुक्त बनाई गई गायत्री कुमार जी, इनने जो है रुचि घनश्याम जी की जगह ली है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अधिक ऊंचाई के क्षेत्र व दूरदराज से कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की निकासी के लिए एक अर्पित नाम का पॉड बनाया है। अर्पित नाम का पॉड बनाया है। यह बनाया है किसने? यह बनाया है भारतीय वायुसेना द्वारा। भारतीय वायुसेना द्वारा इस पॉड को बनाया गया है। और इस पॉड की बात करें तो इस, इसका फुल फॉर्म जो है वो है, इसका फुल फॉर्म है airborne rescue pod for isolated transportation. और इसकी कीमत जो है साठ हज़ार रही। साठ हज़ार रुपये में इसे बना लिया गया है, जबकि बाहर से निर्यात करते तो इसकी बहुत महंगा होता। अब यहाँ पर जो है वायुसेना के हेड कौन है? वायुसेना के हेड हैं आपके R K S R K S Bhadauria ji. और हाल ही में वायुसेना ने ऑपरेशन संजीवनी चलाया, जिसके अंतर्गत जो है मेडिकल सुविधाएं मालदीव को भेजी थी। Tejas M K one F O C नाम का एक लड़ाकू विमान है, इसको भी वायुसेना ने अपने में शामिल किया था हाल ही में। सेना कमांडो का सम्मेलन हुआ और यह हुआ कहाँ? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कोविड बीप नाम का एक मोबाइल ऐप है, इसे लॉन्च किया है। इसे किस मंत्री द्वारा लॉन्च किया गया है? इसे लॉन्च किया गया है केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह जी द्वारा। जितेंद्र सिंह जी द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है और इस ऐप को जो विकसित किया है वो किया है आईआईटी हैदराबाद, आईआईटी हैदराबाद और ईएसआईसी, ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज द्वारा। इन दोनों ने मिलकर इसे विकसित किया है। और यह देश का पहला स्वदेशी वायरलेस फिजियो फिजियोलॉजी पैरामीटर मॉनिटरिंग प्रणाली है, जिसके इस, इस ऐप का जो है फुल फॉर्म भी है। जैसे कोविड, कोविड बीप का फुल फॉर्म है C for continuous oxygen and vital information detection biomode E C I L E S I C pod. और यह जो है रक्तचाप की निगरानी करेगा। अब कुछ और ऐप लॉन्च किए हाल ही में, उनके बारे में जान लेते हैं। मेघ संदेश ऐप, इसको जो है कर्नाटक सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है और यह मौसम की भविष्यवाणी करेगा। सोडर ऐप जो है सोशल डिस्टेंसिंग के लिए गूगल द्वारा लॉन्च किया गया। मेरा वेतन ऐप जो है जम्मू कश्मीर द्वारा लॉन्च किया गया और इसे लॉन्च किया मुर्मू जी द्वारा, गिरीश चंद्र मुर्मू जी द्वारा। इंडस कॉरपोरेट बैंक कॉरपोरेट ऐप जो कि चालू खाता खोलने के लिए है और इसको जो है इंडस, इंडस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Defence institute of institute of advance technology Pune द्वारा कीटाणुनाशक स्प्रे विकसित किया है। इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है अनन्या। अनन्या नाम का इस, इसका नाम रखा गया है और यह नैनो टेक्नोलॉजी पर आधारित है। सभी प्रकार की सतह पर को यह कीटाणु रहित कर सकता है और कोई भी उपयोग इसे कर सकता है और इसे उपयोग करने के बाद 24 घंटे तक जो है आप कीटाणु रहित रहते हैं, अर्थात इसका असर रहता है। और यह कोविड नाइन्टीन, यह कोरोना वायरस से लड़ने के लिए बहुत अच्छा रामबाण इलाज हो सकता है।
अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बंदे उत्कल जननी, बंदे उत्कल जननी नाम का एक गीत है और इसे एक, इसे एक राज्य द्वारा वहाँ का राज्य गान बना दिया गया है और यह बनाया है उड़ीसा ने। उड़ीसा ने जो है इसे राज्य गान बना लिया है। और कैबिनेट, यहाँ पे एक कैबिनेट की बैठक हुई जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे आपके नवीन पटनायक जी, जो कि आपको दिख रहे होंगे। इनके द्वारा अध्यक्षता में इसको जो है राज्य गान का दर्जा दे दिया गया। इसका लेखन किसने किया है? इसका लेखन जो किया है वो किया है कांता कावी लक्ष्मीकांता महापात्रा जी द्वारा इसका लेखन किया गया है। अब उड़ीसा की बात हुई है तो उड़ीसा के सीएम तो आप जान ही गए होंगे नवीन पटनायक जी, और यहाँ के राज्यपाल हैं गणेशी लाल। और हाल ही में ही जो है उड़ीसा आपका भारत यदि बनाए तो उड़ीसा में ही जो है आपका अम्फान तूफान आया था और आपके महाराष्ट्र साइड से निर्गस तूफान भी आया था। यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में किसे रिचर्ड डिक्सन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और यह हमारे प्रतिष्ठित गायक, गाने लिखने वाले आपके जावेद अख्तर जी, जावेद अख्तर जी को यह पुरस्कार मिला है और इस पुरस्कार को जो है मानवीय प्रगति, मानववादी मूल्यों को आगे बढ़ाने के लिए दिया गया है। और ये जावेद अख्तर जी जो है पहले व्यक्ति बने हैं यह पुरस्कार पाने वाले। यह पुरस्कार विज्ञान, कृषि, छात्रवृत्ति एवं शिक्षा, मनोरंजन के क्षेत्र में दिया जाता है। अब हाल ही में कुछ और व्यक्ति को दिया गया, उनके बारे में जान लेते हैं। किरण मजूमदार शॉ, इनको जो है हाल ही में E Y world entrepreneur of the year 2020 का पुरस्कार दिया गया और यह दूसरी महिला बनी और तीसरी भारतीय बनी है इस पुरस्कार को पाने वाली। यह बायोकॉन लिमिटेड की अध्यक्ष हैं। कृतिका पांडे, कृतिका पांडे जी को जो है Asia region Commonwealth story prize, short story prize मिला है। इनकी स्टोरी इन्होंने लिखी थी एक the great Indian tea and snake नाम की, इसी स्टोरी के लिए इन्हें इस पुरस्कार को दिया गया है। ज्योति कुमारी जी, ज्योति कुमारी जी जो है अपने पिताजी को साइकिल पर बिठाकर जो है घर तक ले गई थी, इसलिए इन्हें जो है मैथिली वीरांगना की उपाधि दी गई है, मैथिली वीरांगना की उपाधि दी गई है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या रहा? और इस, इसमें स्थान रहा है, सुधार हुआ है और ये सुधार हुआ है एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ रहा है और पूर्व में जो है 2019 में जो है आपका रहा है 177 और यह 180 देशों की रैंकिंग होती है तो 177 तो बहुत ख़राब रैंकिंग थी, 168 ठीक है। और साथ ही जो है पहले नंबर पर कौन रहा? पहले नंबर पर रहा डेनमार्क। डेनमार्क जो है इस रैंकिंग में पहले स्थान पर रहा। और कुछ रैंकिंग लॉन्च की गई उनके बारे में जानें तो एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस भारत की किस, किस चीज़ में रैंक है? ये है प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंकिंग है 2020 में। तेईस, तेईस रैंकिंग पर रहे थे आपके स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में जो है तेईसवें स्थान पर रहा था भारत। कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं की ओर चलें।
अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं की बात चलें तो कोविड नाइन्टीन से जो है मुक्त हो गया है एक देश, कौन सा? यह हुआ है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड को, न्यूजीलैंड ने जो है घोषणा कर दी है कि हम जो है कोरोना वायरस से जो है मुक्त हो चुके हैं। हाल ही में जो है भारत द्वारा भी गोवा को कोरोना मुक्त किया था, लेकिन इसके बाद ही यहाँ कोरोना के मरीज मिल गए थे। तो ऐसा कहा नहीं जा सकता अभी जब तक एक महीने चौदह दिन या एक महीने का वक्त नहीं हो जाता, जब तक कहा नहीं जा सकता कि यह कोरोना मुक्त हो गया हो। और साथ ही जो है अब न्यूजीलैंड की बात हुई है तो न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन यहाँ की राजधानी है और यहाँ न्यूजीलैंड डॉलर चलती है। ई शॉप ई शॉप प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है हीरो मोटोकॉर्प। हीरो मोटोकॉर्प वाले भी जो है समझ गए हैं कि अब जो है ऑनलाइन बाज़ार ही चलेगा, तो इनके द्वारा द्वारा जो है ई को ई शॉप प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जिसके अं-, जिसके अंतर्गत जो है घर बैठकर ही आप मनपसंद गाड़ियों को बुक कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। अब चलते हैं आज के प्रश्न की ओर। आज का प्रश्न हमारा रहा, राहुल श्रीवास्तव जी को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया? आपने यदि हमारा वीडियो देखा है तो आप हमारे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है इसके बारे में भी बताएं। और आप, आप हम आपको यदि अच्छा लग रहा है तो आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब हमारे चैनल को कर लें यदि आप सब्सक्राइबर नहीं हैं तो। धन्यवाद।